गुड इवनिंग फ्रेंड्स, ज्ञान भारत में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। हमारी बहुत ही प्यारी डिवाइन सोल जिसकी आवाज में ही जादू है, आज धम्मपद की बुक का की शुरुआत करने वाली है। कितना सुंदर समय है कि कल बुद्ध पूर्णिमा है और आज हम उनकी ही वाणी के बारे में शुरू कर रहे हैं। तो welcome Shilpi, welcome welcome to Gyan Bharat.
Thank you ma'am. Thank you so much ma'am.
Yes Shilpi, तो अभी तक के आपने जो बुक पढ़ा तो क्या लग रहा है तुमको कि एक एक चैप्टर को अलग से बताना चाहिए या अगली बार तुम थोड़ा ज्यादा कंबाइन करके लाओगे?
Ma'am बताने को तो आप वॉल्यूम वन को एक बार में बता सकते हैं, पर वो इतना ज़्यादा शॉर्ट होगा कि वो सिर्फ मन तक ही रह पाएगा। और मन के बियॉन्ड जो बुद्ध बात करते हैं, हमारे अ, जो कोर की बात करते हैं, वो कोर तक नहीं टच होगा। मतलब सिर्फ शब्द ही रहेंगे जिनको हम समझ लेंगे, पर हम उन शब्दों को प्रयोग में नहीं लेके आ पाएँगे। तो अगर हम स्टेप बाय स्टेप चलना चाहते हैं और बुद्ध को कहीं से भी नहीं चूकना चाहते, तो हमें एक एक चैप्टर ही लेके चलना होगा।
जरूर जरूर, हमारे पास तो बहुत पेशेंस है। अब आप <laughs> इतनी बड़ी जिम्मेदारी उठाते हैं तो
मैं अ, कोशिश रहेगी मेरी पूरी तरीके से इस बार कि मैं हफ्ते में एक चैप्टर शेयर करूँ। और लगभग इसके तीन वॉल्यूम हैं ओशो के, और अभी मैं पहला ही पढ़ रही हूँ, जो कि मैं बता नहीं सकती कि पढ़ते पढ़ते ही कुछ हो रहा है, ऐसा लग रहा है, और चेंजेस भी दिखाई दे रहे हैं।
वाह,
बहुत बहुत सुंदर बुक है और हम सबको जरूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि जो लोग भी मेडिटेशन करते हैं उनको तो जरूर पता होना चाहिए इसके बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये हम सबके लिए बुक। और इसका जो पहला जो सूत्र है बुद्ध का, धम्मपद का, वो पूरा इसी के ऊपर ही निर्भर है कि हम जो मेडिटेशन करते हैं और अपने माइंड से खाली होकर के अपनी स्वयं की स्थिति में आते हैं, उसको उन्होंने किस तरह से बताया है और ये किस तरह से प्रभाव डालता है हमारे ऊपर। बहुत अच्छा और डीप नॉलेज है मैम, बहुत अच्छा है।
चलिए श्री गणेश करिए, है ना।
यस। सभी लोगों को मेरा आत्मवंदन, पत्री सर को मेरा नमन, अनीता मैम को तहे दिल से शुक्रिया इतना प्यारा प्लेटफॉर्म तैयार करने के लिए। मैम रोज आते हैं, हम तो कभी-कभी आते हैं, लेकिन हमारे लिए मैम जो तैयार करके रखी है प्लेटफॉर्म और इतने सारे सब लोग बोधिसत्व, मैं बोधिसत्व बोलूंगी सबको, क्योंकि बुद्ध ने इसमें बोधिसत्व का बहुत ही प्यारा वर्णन किया कि बोधिसत्व कौन है। और ये पढ़ते पढ़ते इतनी खुशी हो रही थी कि हम वो लकी लोग हैं जो हम बोधिसत्व के मार्ग पर चल रहे हैं। हम सभी बोधिसत्व हैं जो सत्य के मार्ग पर या प्रकाश को ढूंढने के लिए निकले हैं, स्वयं को जानने के लिए निकले हैं। अगर जिसके अंदर वो बीज भी अगर अंकुर हो गया है तो वो बोधिसत्व है। तो मैं शुरू करना चाहूंगी। अ, मैंने पीपीटीज बनाई हुई है, मैं मैं शेयर कर सकती हूँ।
एक मिनट मैं।
सबको दिख रहा है? कल बुद्ध पूर्णिमा है और जिन सूत्रों, जो सूत्र बुद्ध ने दिए हैं वो सोच सकते हैं कि हम सबके लिए कितने ज्यादा महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि बुद्ध कल के दिन एनलाइटेंड हुए थे। तो उन्होंने अपने पूरे जीवन में जो भी सूत्र दिए हैं, जो भी उन्होंने मार्ग बताया है धम्म का, वो पूरा इस धम्मपद में संकलित किया गया है। धम्मपद और कुछ नहीं, बुद्ध के ही उपदेशों का उनका ही संकलन है, जो कि उनके शरीर से जाने के बाद उनके जो अनुयायी थे उन्होंने उसको कंपाइल किया है। तो ये बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है इस चीज को समझना। और सबसे बड़ी चीज, इस जो धम्मपद जो बुक है, इसको अलग-अलग मास्टर्स ने अपने अपने वर्ड्स में एक्सप्लेन किया है। तो मैं यहाँ पर ओशो का लेना चाहूंगी क्योंकि मुझे ओशो का एक्सप्लेनेशन ज्यादा कनेक्ट किया, ज्यादा समझ में आया। तो धम्मपद में टोटल 426 सूत्र हैं। आज हम पहले चैप्टर में पहला सूत्र जानेंगे और एक एक सूत्र अपने आप में इतनी गहराई रखता है। हो सकता है इनमें से कई सूत्र आप पहले भी पढ़ चुके हो या आपने किसी और मास्टर के जरिए इनको जाना हो, लेकिन जो बुद्ध के वर्ड्स में आप समझेंगे वो एक कुछ नया ही होगा। तो धम्मपद एक ऐसी बुक है जो आपको बुद्ध का रास्ता बताती है। बुद्ध यहाँ पे कोई व्यक्ति नहीं है, बुद्ध एक तरह से एक स्टेट बोल सकते हैं, ईश्वर की स्टेट। और बुद्ध ने कभी ईश्वर शब्द का प्रयोग नहीं किया है, तो मैं भी बचना चाहूंगी इस शब्द का प्रयोग करने से। कोशिश करूंगी कि जो वर्ड्स में बुद्ध ने बोला है मैं उन्हीं वर्ड्स को आप तक कन्वे करूं। तो पहला जो सूत्र है बुद्ध का, जो शुरू होता है यहाँ से, और ये ओशो टॉक का है, मीन्स ओशो का 10 दिन का विपसना का जो प्रोग्राम होता है, 10 दिन के बाद में जब मौन खोलते हैं उस वक्त ओशो ने ये स्टार्ट किया था। क्योंकि बुद्ध के जो वर्ड्स हैं, जो धम्मपद के, वो एक ऐसी स्टेट से आते हैं जिसको बोलते हैं शाश्वत मौन।
यानी कि शाश्वत मौन मीन्स जो हमेशा मौन है, उस स्थिति से जो बुद्ध के वर्ड्स आए हैं वो हम तभी समझ सकते हैं जब हम भी खुद को खाली करके बैठेंगे। अगर हम अपने मन के साथ और अपने बुद्धि के प्रयास से इसको समझने की कोशिश करेंगे, तर्क वितर्क करेंगे, तो हम बुद्ध के उन शब्दों को ग्रहण करने से चूक जाएंगे। तो पहला जो इसका सूत्र है वो है we are what we think. ये हम बहुत बार पहले भी सूत्र को सुन चुके हैं कि हम जो हैं, जो हम सोचते हैं, जो भी हम सोचते हैं हम वही हैं, और जो भी हमारे थॉट्स हैं वो हमारी दुनिया बनाते हैं। और इस दुनिया का एक रूल है, शाश्वत रूल है कि अगर आप किसी से नफरत करते हैं और अगर आप ये सोचेंगे कि नफरत से नफरत हट जाएगी, तो वो कभी नहीं हटेगी। सिर्फ प्यार से ही उस नफरत को, उस घृणा को हटाया जा सकता है। This is the law, this is the Dhamma. ये धम्मपद का नियम है, मतलब धम्म का पहला नियम है। धम्म का मीनिंग होता है नियम, यानी कि यूनिवर्सल लॉज। तो इसमें पहले लॉज के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। बुद्ध कहते हैं कि अगर आप ऐसे विचार रखते हैं जैसे कि इसने मुझे मारा, इसने मुझे लूटा, देखो इसने कितना बुरी तरीके से मुझे मारा है, और आप इस तरह की हेटरेट में रहते हैं, तो क्या होगा? आपकी जो आगे का जो जीवन है या जो आपकी दुनिया है वो वैसी ही बनेगी जैसे एक बैलगाड़ी के पीछे जो व्हील होता है ना, जो ऑक्स को खींचता है, ठीक उसी तरीके से ही ये जो घृणा है ये आपके पीछे चलती रहेगी और बार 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 आपको उसको फेस करना पड़ेगा। अगर आप इन विचारों को त्याग करके और आप ये सोचते हैं कि अरे उसने मुझे कैसे मारा, देखो मुझे उसने कैसे नीचे गिराया, उसने मुझे कितना मेरे साथ बुरा किया, अगर आप इन थॉट्स को छोड़ करके और आप प्यार में आते हैं, घृणा को छोड़ करके आप अगर लव में आते हैं, तो आप क्या करेंगे, फिर खुशी जो है वो आपके पीछे इस तरह से आएगी जैसे कि आपकी छाया। तो ये तो है बुद्ध का पहला रूल जो बुद्ध इसके बारे में बात करते हैं। आगे हम जानेंगे कि बोधिसत्व क्या है और इसमें धम्म का क्या मीनिंग है और धम्म पद जो है उसका क्या मीनिंग है। तो बोधिसत्व के बारे में जो बुद्ध है वो ये कहते हैं कि हर एक व्यक्ति बोधिसत्व है, यानी कि हर एक के अंदर वो बीज है जो बुद्ध का बीज है, यानी कि एक सोया हुआ बीज, बुद्ध रूप में सोया हुआ, यानी कि जागृत होने की पूरी क्षमता के साथ। अगर हमारे अंदर ये बीज है तो हमारे अंदर ये पॉसिबिलिटी भी है कि हम सब जाग सकते हैं, जागृत हो सकते हैं। तो बोधिसत्व उन्हीं लोगों को कहा जाएगा अब जो जिसका ये जो बीज है वो अंकुर हो गया है, यानी कि जिन्होंने सत्य के मार्ग पर चलना शुरू कर दिया है।
और अब वो ढूंढ रहे हैं कि वो कौन है और लाइट का जो पाथ है वो क्या है, जो सच की तलाश में निकल चुके हैं। बुद्ध कहते हैं कि सच को पाना बिल्कुल भी कठिन नहीं है, लेकिन हमने उसको कठिन बना दिया है। ये हमारे लिए बहुत हार्ड हो गया है। वो इसकी कठिनता की वजह से नहीं, बल्कि हमारे झूठ में निवेश के कारण, यानी कि हमने जन्मों जन्मों से अपने झूठ में इतना ज्यादा निवेश किया है कि अब हम सत्य बिल्कुल जो सरल है हम उसको भी समझ नहीं पाते हैं, हम उससे बहुत दूर चले गए हैं। तो धम्मपद वो रास्ता है जो आपको दोबारा उस रास्ते पर लाने में आपकी मदद करता है। बोधिसत्व एक ऐसा बीज है या एक ऐसी रोशनी है जो हम सब हैं, जो बुद्ध तक यानी कि उस शाश्वत नियम जो ट्रुथ है उस तक पहुँचने के लिए एक मीडियम का काम कर रहे हैं, यानी कि हम वो स्टेप्स बना रहे हैं और जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं जिससे कि हम समझ सके कि हम कौन हैं और हमारी लाइफ का पर्पस क्या है। यहाँ पर जो धम्म है, धम्म का मीनिंग जो बुद्ध है वो बताते हैं, उसका मीनिंग होता है अल्टीमेट लॉ, यानी कि हार्मनी। बुद्ध कहते हैं कि जो कुछ भी इस दुनिया में होता है वो सब कुछ एक नियम के तहत ही होता है, यानी कि इतना बड़ा यूनिवर्स है और इस पूरे ब्रह्मांड को कोई तो सत्ता है जो उसको जोड़ के रखी हुई है, और नहीं तो ये सत्ता पूरी बिखर जाएगी। तो जो सत्ता है, जो कानून है, वो अल्टीमेट लॉ है और वो हार्मनी में है। आप ईश्वर को प्राप्त करने की जो भी कोशिशें करते हैं, आप सोचते हैं कि ईश्वर एक व्यक्ति के रूप में आपके सामने आएगा, या फिर ईश्वर एक व्यक्ति है जिसे आप छू सकते हैं, देख सकते हैं, लेकिन बुद्ध इस, इसको इस तरीके से समझाते हैं कि अगर कोई कानून व्यवस्था है तो आप कानून को महसूस तो कर सकते हैं पर आप उसको छू नहीं सकते, उसको देख नहीं सकते, वो अमूर्त है। इसी तरीके से जो ईश्वर है वो अमूर्त है, उसको हम देख नहीं सकते, उसको हम छू नहीं सकते, वो कोई व्यक्ति नहीं है, वो एक व्यवस्था है। तो उस व्यवस्था तक कैसे पहुंचे और उसको कैसे जाने, वो हम आगे देखेंगे। धम्म का एक और दूसरा मीनिंग होता है जस्टिस, यानी कि इक्वालिटी। बुद्ध कहते हैं कि इस पूरी दुनिया में कुछ भी सही और गलत नहीं है, यानी कि जो कुछ भी हो रहा है वो एक हार्मनी में हो रहा है, और इस पूरे ब्रह्मांड में कुछ भी स्टेप बाय स्टेप नहीं है, जैसे कि छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, ये यूनिवर्स इस तरीके से काम नहीं करता है। यूनिवर्स में कोई भी चीज स्टेप वाइज नहीं है, वो कहीं छोटा कहीं बड़ा, उसके लिए सारी चीजें एक बराबर हैं। अगर एक घास की पत्ती है तो वो भी यूनिवर्स के लिए उतनी ही महत्वपूर्ण है जितना बड़ा एक बहुत बड़ा सितारा, स्टार। दोनों में कोई अंतर नहीं है। तो जो न्याय की व्यवस्था है वो सबके लिए समान है, यानी कि वो इक्वल है। लेकिन हम हम अपनी बुद्धि में जीते हैं, हम अपने मन में जीते हैं, इसलिए हम क्या करते हैं, जस्टिस करते हैं और हम इक्वालिटी में नहीं रहते हैं। हमारे लिए चीजें छोटी छोटी होती है, बड़ी बड़ी ही होती हैं। तो बुद्ध कहते हैं कि ये एक की होल विजन है, यानी कि जैसे आप अपने घर के जो की है, यानी की होल जो होता है रूम का, अगर आप उसे की होल विजन से बाहर देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि कभी कोई गाड़ी आ रही है, कभी कोई गाड़ी जा रही है, कोई व्यक्ति आया और वो निकल गया। यानी कि आप एक टाइम में एक ही चीज देख सकते हैं, आप प्रेजेंट ही देख सकते हैं, आप उसका पास्ट और भविष्य, जबकि सारी चीजें एक साथ ही हो रही हैं, लेकिन आप वो सारी चीजें एक साथ इसलिए नहीं देख पाते हैं क्योंकि हमारा जो मन है वो एक की होल विजन के जैसा है, वो लिमिटेड चीजों को ही देख पाता है, उसको अंडरस्टैंड कर पाता है। इसीलिए अगर हम इस व्यवस्था को जानना चाहते हैं और समझना चाहते हैं तो हमें की होल विजन से, यानी अपने मन के की होल विजन को हमें छोड़ना होगा। और तीसरा इसका अर्थ हो सकता है गॉड, यानी कि इसमें वो बताते हैं कि सीधे सीधे बुद्ध ने गॉड शब्द का, ईश्वर शब्द का प्रयोग नहीं किया है, लेकिन वो ये कहते हैं कि जब आपका मन पूरी तरीके से खाली हो जाता है और तब भी कुछ तो शेष रहता है ना, उस शेष को उन्होंने कोई नाम नहीं दिया है, वो बस खाली प्लेस है, खाली स्थान है। यानी कि मान लीजिए कि अगर आप ऐसा सोचिए कि अगर आपके विचार एक बार में बंद हो जाएं तो आप कौन हो? तो आप कुछ भी नहीं हो। आपके पास ना तो कोई धर्म होगा, ना कोई संप्रदाय होगी, ना कोई भाषा होगी, ना आपके अपने विचार होंगे, कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ एक खाली स्थान रहेगा। तो उस जो खाली स्थान जो है, जो मेडिटेशन के बाद हम जो एम्प्टी एक स्पेस जो हम फील करते हैं, एक तरीके से धम्म में वो ईश्वर शब्द के लिए ही, ईश्वर के लिए ही प्रयोग किया गया है। तो धम्म का मीनिंग एक तरीके से वो खाली स्थान यानी ईश्वर के लिए यूज हुआ है। और धम्म का मीनिंग होता है अनुशासन। यहाँ पे अनुशासन वो अनुशासन नहीं है जो हम समझते हैं। यहाँ पर अनुशासन का मीनिंग होता है आपके अंदर ग्रहणशीलता कितनी है, आपके अंदर सत्य को जानने के लिए कैपेसिटी कितनी है, आप लर्न करने के लिए कितना अवेलेबल हो।
आप कितना लर्न कर सकते हो? यानी कि आपको कुछ नया सीखने के लिए, आपको उस रोशनी को, सत्य को जानने के लिए अपने आप को खाली करना होगा, क्योंकि जब आप खाली होगे तभी वो सत्य अपने आप प्रकट होगा। यानी कि ईश्वर एक वो सत्य है, वो एक व्यवस्था है, वो एक महसूस, एक अनुभव है जो कि सिर्फ एकांत में ही प्रकट होता है। अगर आपने उस एकांत में भी जस्टिफाई करना शुरू कर दिया तो आप उस मोमेंट से मिस हो जाओगे, आप उस मोमेंट को मिस कर दोगे। मीन्स आप जो गॉड की स्टेट है आप उसको मिस कर दोगे। तो जब कभी भी जो खालीपन होता है, जो एक एम्प्टीनेस होता है, उसको जज ना करके बुद्धि को थोड़ा दूर रख के उसको पूरी तरीके से एब्जॉर्ब करना चाहिए और उसको जैसा है उसको वैसे ही रहने देना चाहिए, उसे कोई नाम नहीं देना है। तो वो जो एक स्टेट होती है वो क्या है, वो धम्म का ही मार्ग है, वो धम्म का ही मीनिंग है। अब जो उसका लास्ट का वर्ड है उसका मीनिंग होता है यानी कि पाथ। उसका मीनिंग होता है पाथ। जैसे कि ये पाथ आप देख रहे हैं, ये क्या है, वे टू लाइट, यानी कि जो इस रास्ते पर चल पड़ते हैं, जो इसे जानने के लिए बहुत ज्यादा आतुर हैं, वो क्या है, वो उसका रास्ता है। यानी धम्म के रास्ते पर चलना ही धम्मपद है। धम्मपद ये बताता है, उसका जो रास्ता है, पाथ है, वो ये तो आपको बताएगा कि आपको कैसे जाना है, पर वो क्या है वो नहीं बताता। यानी कि व्हाट एंड हाउ, इसमें दो चीजें हैं। बुद्ध ये कहते हैं कि मैं रास्ता बता सकता हूँ, पर वो क्या चीज है वो नहीं बता सकता। वो एक एग्जाम्पल से बताते हैं कि अगर मैं बर्फ की चोटियों पे हूँ और अगर मैं वहाँ से उस चीज को देखता हूँ, फील करता हूँ, तो मैं तुम्हें पूरा मैप तो दे सकता हूँ कि तुम कैसे कैसे यहाँ तक पहुंचोगे, लेकिन वो क्या चीज है मैं तुम्हें वर्ड से बता सकता हूँ कि वहाँ का वेदर कैसा है, हवा कैसी है, मौसम, सारी चीजें, वो दिखता कैसा है, लेकिन जो एक फील होता है, जो अनुभव होता है, वो मैं तुम्हें नहीं बता सकता। तो इसीलिए जो ट्रुथ है, जो सत्य है, जो ईश्वर है, वो हमारे अनुभव पर आधारित होता है। यानी कि जो हम अनुभव करते हैं, जो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, मीन्स व्यक्ति के ऊपर डिपेंड करता है, जो अपना पर्सनल है, अपना जो कोर है, जो आपने खुद से क्या अनुभव किया है, उस चीज को आप किसी को नहीं दिखा सकते। ना तो कोई उसको छू सकता है, ना कोई उसको महसूस कर सकता है जो आपने फील किया, और ना ही आप सत्य को ट्रांसफर कर सकते हो। सत्य सिर्फ और सिर्फ अनुभव किया जा सकता है। तो रास्ता जो है वो दिखाया जा सकता है, पर उस पे चलना हमको खुद ही है।
अब वो ऐसा बोलते हैं कि आपको चलना कैसे है, यानी कि आप अभी जिस वक्त जिस जगह पे हो, जिस स्थिति में हो, आपको वहीं से मूव होना है प्रोग्रेस के लिए। पर हम सब लोग क्यों नहीं पहुँच पा रहे हैं? क्योंकि हम सबने खुद को एक पॉन्ड के जैसा तालाब में कैद कर दिया है। तो जब आप एक तालाब के जैसे बन जाते हैं तो आपकी ग्रोथ नहीं होती है। तो इसलिए अगर हमको आगे चलना है तो हमको रिवर के जैसा फ्लो होना होगा और हमें आगे बढ़ता ही रहना होगा। अगर आप किसी के ऊपर डिपेंड हो जाते हैं तो भी आप एक तालाब के जैसे ही खुद को कैद कर देते हैं। बुद्ध यहाँ पे कहते हैं कि अपना रास्ता, अपना प्रकाश, अपनी ज्योति तुम्हें खुद ही पानी होती है। तो आपको क्या करना है ना, आपको रिवर बनना है। और ये शाश्वत नियम है कि एक नदी को समुद्र से मिलना ही होता है। और धम्मपद का मीनिंग ये होता है अपो दीपो भवा, यानी कि बी योर ओन लाइट, आपको अपना प्रकाश खुद ही बनना है। अगर आप किसी गुरु के साय में हैं, उनके संपर्क में हैं, तो आप उतनी ही दूर तक चल सकते हैं जब तक आपका और गुरु का रास्ता मैच हो रहा है। जहाँ गुरु का रास्ता अलग हुआ और आपका अलग हुआ, आप मार्ग भटक सकते हैं, क्योंकि अब तक आप गुरु की रोशनी से रोशन हो रहे थे, वो आपको लाइट दिखा रहे थे, तो आपको एक विश्वास था कि मैं सही रास्ते पे जा रहा हूँ। लेकिन आगे क्या, आपको सिर्फ अंधेरा ही मिलने वाला है। तो आप किसी की लाइट में ज्यादा देर तक, ज्यादा दूर तक नहीं जा सकते हैं। अगर आपको दूर तक जाना है और सच को जानना है तो आपको अपना प्रकाश स्वयं ही जागृत करना होगा, खुद ही अपना प्रकाश बनना होगा। ये धम्मपद का जो मीनिंग है वो इसमें ऐसा बताया हुआ है। आगे यहाँ पर जो बुद्ध हैं वो हमको ये बताते हैं कि जो धम्मपद है उसको समझने के लिए आपको एक three types of world world है उनको समझना होगा। यानी कि इस जो पूरी दुनिया है जिसको हम जीते हैं वो तीन भागों में डिवाइडेड, उसको उसको भागा भागों में उसको डिवाइड किया हुआ है। यानी कि एक तो होता है पहला वर्ड, फर्स्ट वर्ड, जो ऑब्जेक्टिव होता है, जिसको कि साइंस जिसका इन्वेस्टिगेशन करते हैं, मतलब साइंटिस्ट करते हैं, यानी कि वस्तुनिष्ठ संसार जो हमको अपनी टू आईज से दिखाई देता है, जिसका कि आइंस्टीन है और बहुत सारे साइंटिस्ट हैं, वो लोग उसके बारे में इन्वेस्टिगेशन करते हैं, उसका रिसर्च करते हैं। तो बुद्ध का यहाँ जो बाहर की माया है, जो वस्तुनिष्ठ संसार है, जो दिख रहा है, उसका उनसे कोई मतलब नहीं है, वो इसके बारे में कुछ नहीं कहते। सेकंड जो वर्ड है, जो वर्ल्ड है, वो होता है हमारी मन की दुनिया, यानी कि जिसका अध्ययन कौन करता है, जिसका अध्ययन मनोवैज्ञानिक करते हैं।
साइकोलॉजिस्ट करते हैं उसको इन्वेस्टिगेट। बुद्ध ने उसको सेल्फ बोला है, ईगो बोला है और इम्प्योर माइंड बोला है। अब यहाँ पे समझने वाली बात ये है कि जो ये पहले वाला वर्ड था, हम जो है वो अपने विचारों से हैं और अपनी विचारों से हम अपनी दुनिया बनाते हैं। ये शब्द हमने कहीं ना कहीं अब तक सिर्फ सेकंड वर्ड तक आते आते ही समझा है, उसके आगे क्या है उसका मीनिंग, थर्ड वर्ड में इसका क्या मीनिंग है वो हमने समझा नहीं है, जो कि इस पूरे धम्मपद का सीक्रेट है। आज हम उस थर्ड वर्ड को भी जानेंगे जो बुद्ध बता रहे हैं। सेकंड वर्ल्ड में हम क्या करते हैं ना, सारी चीजों को अपने दिमाग से, अपनी बुद्धि से हम खुद ही विस्तार देते हैं। यानी कि हमें किसी से कैसे बात करनी चाहिए, अगर हम किसी से अच्छे से बात करेंगे तो कोई हमसे अच्छे से बात करेगा। बुद्ध कहते हैं कि जो हमारा प्रेम है वो हमारा प्रेम नहीं है, वो घृणा का ही दूसरा पहलू है। यानी कि एक पल में हम किसी से प्यार करते हैं और दूसरे ही पल अगर वो हमें कुछ गलत बोल देता है या जरा सा हम किसी को पिंच कर दे, खरोच दे और कोई हमें अगर उसका निगेटिव फीडबैक दे दे तो क्या होता है, हम उससे हेटरेट करने लग जाते हैं, उसके बारे में निगेटिव बोलने लग जाते हैं। वो कहते हैं तब आपका लव कहाँ गया। तो जो भी लव, केयर या या अनकंडीशनल लव हम जिसको बोलते हैं, बार बार बोलते हैं, वो सब कुछ हमारे माइंड की ही उपज है और ये सारी चीजें हमारे माइंड से ही आ रही हैं, क्योंकि हमेशा उसके बाद हम दुख को फील करते हैं। तो जितना ज्यादा हम इम्प्योर माइंड में रहेंगे, अपने सेल्फ में रहेंगे, अपने ईगो में रहेंगे, उतना ही दुख हमारे छाए के जैसा, एक साए के जैसा हमारा पीछा करेगा। यानी सेकंड जो वर्ल्ड है हमारा, मन की दुनिया, जो हम पूरे वक्त अपने विचारों के माध्यम से बुनते रहते हैं, वो क्या है? वो इम्प्योर माइंड है। उसको बुद्ध ने इम्प्योर माइंड बोला है। यानी जब जब हम अपने दिमाग का यूज करते हैं वो इम्प्योर माइंड है, और इम्प्योर माइंड से आप जो भी चीजें करेंगे वो सारी की सारी दुख ही लेकर के आएँगी। अभी यहाँ पे हम थर्ड जो वर्ड है उसको समझने की कोशिश करते हैं कि बुद्ध कौन से प्रेम की बात कर रहे हैं। ये जो थर्ड जो वर्ड है ये आपका इनर सेल्फ होता है, आपका अपना खुद का व्यक्तिपरक अनुभव होता है, ठीक है, आपका आंतरिक स्वय होता है, यानी आंतरिक स्वय जिसको हम सेल्फ नहीं कह सकते। ये सेल्फ जो है वो यहाँ पे ईगो वाला है, जो कि सेकंड वर्ल्ड में आपको बताया हुआ है। यहाँ पर जो बुद्ध बोलते हैं अगर आपका आंतरिक स्वय, तो इसका मीनिंग होता है नो सेल्फ। अगर बुद्ध सीधे सीधे नो सेल्फ बोलेंगे तो सब कंफ्यूज हो जाएँगे कि नो सेल्फ क्या चीज है। तो बुद्ध ने यहाँ पर नो सेल्फ यानी अनात्मा, अनात्मा वर्ड का प्रयोग किया है उन्होंने कि कोई स्वय नहीं है, अस्वय, कोई स्वय नहीं है, कोई आत्मा नहीं है, यानी अनात्मा के बारे में बोला है। और उन्होंने नो माइंड पर फोर्स किया है। नो माइंड यानी कि अमन, नो माइंड का मीनिंग है अमन। तो बुद्ध ने उसके बारे में बोला है। बुद्ध ये कहते हैं कि हम जो भी बोलते हैं कि ये आत्मा है, जीवात्मा है, ये जन्म लेती है, मृत्यु होती है, वो कहते हैं सीधे सीधे अपने मन को खाली करो और जैसे जैसे आपका मन खाली होता चला जाएगा और प्योर माइंड की तरफ जाता जाएगा, प्योर माइंड यानी कि आपका थर्ड माइंड या जिसको उन्होंने बोला है अमन, उसकी तरफ जाता चला जाएगा तो आत्मा बचती ही नहीं है। यानी कि ईगो सेल्फ पूरी तरीके से खत्म हो जाता है, आपका कोई सेल्फ नहीं रह जाता, आप पूरी तरीके से प्योर माइंड में आ जाते हैं और वहां पर आत्मा अनात्मा में विलीन हो जाती है, यानी कि कोई आत्मा रहती ही नहीं है। और जब कोई आत्मा ही नहीं होगी, आपका कोई सेल्फ ही नहीं होगा, तो आप इस चक्र से उससे दूर हो जाते हैं, उससे छूट जाते हैं। और फिर आपके साथ होता क्या है, जब आपके पास कोई सेल्फ नहीं होता, आप अनात्मा हो जाते हैं, तो उस वक्त क्या होता है, आप यूनिवर्स में मर्ज हो जाते हैं। और यही अल्टीमेट ट्रुथ है जो कि धम्म है। नो माइंड ही अल्टीमेट ट्रुथ है, यानी नो माइंड स्टेट को ही धम्म बोला गया है। और नो माइंड स्टेट में आपको कैसे जाना है, कौन सा रास्ता है, वो ही धम्मपद हमें बताता है। यानी कि मन से अमन की ओर जाना ही धम्मपद का संपूर्ण रहस्य है। आगे मैं आपको बताना चाहूंगी शुद्ध मन और अशुद्ध मन, यानी कि जो पहले जो हमने ये जो हमने सूत्र समझा था कि आपके विचार ही आपकी दुनिया बनाते हैं, उसका मीनिंग है कि हम जो कुछ भी करते हैं वो अशुद्ध मन से करते हैं। यानी हमारा जो भी माइंड है, अगर आप होश में नहीं हो, अगर आप जागरूक नहीं हो, तो आप क्या हो, आप अपने अशुद्ध मन में हो। यानी कि जो अशुद्ध मन होता है वो ही सोया हुआ रहता है। बुद्ध ने यहाँ पे बताया है कि मन जो है और अशुद्ध मन जो है वो एक ही चीज है, और दुख जो है वो मन की छाया है। और मन में हम जितना रहेंगे, जितना हम सोच विचार करेंगे, जितना हम अपने सेल्फ के साथ रहेंगे, उतना हम ईगो में रहेंगे। और उसका मीनिंग होता है कि दुख और स्वप्न, यानी कि दुख जो है वो आपके साथ में लगा ही रहेगा, क्योंकि हम सोए हुए रहेंगे, हम अवेक ही नहीं होंगे। हम जो कुछ भी करेंगे अपनी इंद्रियों के वश में आकर के ही करेंगे। हम जानते ही नहीं है कि हम कौन है, क्योंकि हम अपने अशुद्ध मन में हैं, हम अपने मन में हैं। मन को ही अशुद्ध बोला गया है। अब अमन जो होता है वो होता है आपका प्योर माइंड, यानी कि आपका जागना।
आप जब जब अमन की स्टेट में होते हो, जब हम मेडिटेशन करते हैं तो हम अपने माइंड को खाली करते हैं और हम अपने मन से अमन की यात्रा करते हैं, जो कि हम डेली करते हैं। तो जो अमन की यात्रा होती है उस वक्त हम जागृत होते हैं और वो जो जागना होता है उसी का मीनिंग होता है कि कोई आत्मा नहीं, आप यानी कि सर्वव्यापी हो जाना, आप सर्वव्यापी हो गए हैं। वो स्टेट में जब आपके पास माइंड नहीं होता है तो माइंड नहीं तो आत्मा नहीं, माइंड है तो आत्मा है, यानी कि सेल्फ है। नो माइंड स्टेट यानी कि नो आत्मा, यानी कि अ- अनात्मा हो जाना। तो बुद्ध हमें वहीं तक जाने का रास्ता बताते हैं। और बुद्ध ये भी बताते हैं कि मन से हम कैसे अपना अ, मन को हम कैसे खाली कर सकते हैं। वो बोलते हैं जो ये दुख है ये सारे के सारे हमारे सोए होने की वजह से आ रहे हैं, और अगर हम जाग जाते हैं, यानी कि जागने का मीनिंग है saakshi bhaav में हो जाना। जागने का मीनिंग है अपने मन से अमन में चले जाना, जहाँ कोई मन ही नहीं है आपका। तो जब आप एक ऐसी स्टेट में होते हैं तब आप क्या होते हैं, आप अपने दुख से दूर हो जाते हैं। दुख आपके पास रहता ही नहीं है। दुख तभी आता है आपके पास या घृणा तभी आती है जब आपकी चेतना आपके पास नहीं होती है। और जहाँ चेतना आ जाती है, जागरूकता आ जाती है, awareness आ जाती है, saakshi bhaav आ जाता है, वहाँ पर ये घृणा, दुख, हेटरेट, ये चीजें वहाँ एग्जिट करती ही नहीं है, वहाँ रह ही नहीं सकती हैं। और बुद्ध ये बोलते हैं कि जो कुछ भी है वो ईश्वर है, यानी कि सत्य ईश्वर है। और जितनी भी चीजें हम बोलते हैं कि ये इम्प्योर है या फिर ये ठीक नहीं है, ये रॉन्ग है, वो ईश्वर का बनाया हुआ नहीं है। वो सब मनुष्य के दिमाग की उपज है, वो सब मन का ही किया हुआ है, मन ने ही उसको पैदा किया है। अगर मन खत्म हो जाएगा तो ये सारी चीजें खत्म हो जाएँगी। बुद्ध इस चीज के बारे में बोलते हैं कि अमन में प्रवेश करने का एक ही मार्ग है, जो कि है ध्यान का मार्ग। जब आप ध्यान करते हैं तो आप अपने अमन में प्रवेश कर जाते हैं और अमन ही आपकी अल्टीमेट स्टेट है, यानी कि एक ऐसी स्टेट एक जहाँ पे आपके पास खुशी और आनंद अपने आप आते हैं। लेकिन हम करते क्या है, हम हर जगह हैप्पीनेस को सर्च कर रहे होते हैं, हर जगह हम जॉय को फील करना चाहते हैं, आनंद को ढूंढते हैं। वो बोलते हैं कि जब तक आप सोए हुए हो, यानी कि मन में हो, आप कितना भी ढूंढ लो आप खुश नहीं हो सकते, आप उस आनंद को प्राप्त नहीं कर सकते, क्योंकि आनंद उसी को मिलता है जो जागा हुआ है, और जो सोया हुआ है उसे आनंद की झलक भी नहीं मिल सकती है। तो अगर आप आनंद में रहना चाहते हैं, खुशी को ढूंढना चाहते हैं, तो आपको अपने अमन में रहना होगा। अमन में जब रहते हैं, जब प्योर माइंड में रहते हैं, awareness में रहते हैं, वो कहते हैं कि तब आप किसी से नफरत कर ही नहीं सकते। आप करके देखिए। और बुद्ध खुद भी एक ऐसे उनका व्यक्तित्व हुआ है कि वो अनुभव पर जोर देते हैं, यानी कि एक्सपेरिमेंट करो। तो आप इस चीज को एक्सपेरिमेंट करके देखिए कि जब आपको किसी के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा हो और अगर आप एक पल के लिए भी आप उस समय होश में आ जाओ, जागृत हो जाओ, तो आप उस पल किसी से नफरत कर ही नहीं सकते। क्योंकि नफरत तभी आती है जब आप होश में नहीं होते हैं, और जब आप जागे हुए होते हैं तो नफरत वहाँ रुक ही नहीं सकती। और इस तरीके से बुद्ध ऐसा बोलते हैं कि आपको अंधकार को दूर करने की जरूरत नहीं है, आपको नफरत से लड़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ हर कोई बाहर यही चीज सिखा रहा है कि नफरत से लड़ो, अशांति को दूर करो और जितनी भी चीजें निगेटिविटी है उनसे सिर्फ फाइट करनी है। बुद्ध कहते हैं किसी से फाइट करने की जरूरत ही नहीं है, आपको बस लाइट को वहाँ लेकर के आ जाना है जो कि पहले से ही मौजूद है और सारी चीजें अपने आप गायब हो जाएँगी। तो अगर आप अमन की स्टेट में रहते हैं, माइंड को बीच में नहीं लेके आते हैं, तो आप पाएँगे कि आप जो है ना प्रेजेंट मोमेंट में हैं, यानी कि नाउ में हैं। जब आप जागृत होते हैं तो ना तो पास्ट में होते हैं ना फ्यूचर में होते हैं, आप उस समय पूरी तरीके से सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट में होते हैं। और जो प्रेजेंट का नाउ होता है वो ही यूनिवर्सल लॉ है, यानी कि एस धम्मो सनंतो। बार बार बुद्ध ने ये जो एक वर्ड, एक सेंटेंस है वो उन्होंने बोला है, एस धम्मो सनंतनो, यानी धम्मपद, यही धम्मपद है, यही शाश्वत नियम है। तो यहाँ पे जो बुद्ध का सूत्र है वो शाश्वत नियम के बारे में बात करता है। बुद्ध हमें ये चीज बताते हैं कि अगर आप प्रेजेंट मोमेंट में होते हैं तो आप एक ऐसी स्टेट में होते हैं, एक ऐसी लव की स्टेट में होते हैं कि जहाँ से आप प्यार ढूंढते नहीं है, प्यार आपके पास बरसता है, यानी कि अपने आप ही प्यार आपके पास में आता है। और वो इस तरीके से आता है जैसे कि आप रोज सुबह देखते हैं कि पेड़ हैं जो अपने आप ग्रो हो रहे हैं और बर्ड्स हैं वो कुछ गीत गा रही हैं अपनी वॉइस में। तो जो भी नेचर है वो क्या है, वो अपना प्रेम बांट रही है। तो ईश्वर क्या है, ईश्वर प्रेम ही है। और प्रेम क्या है, अमन की स्टेट। जब आप अमन की स्टेट में होते हैं, जागृत होते हैं, होश में होते हैं, तो आप पूरी तरीके से उस प्रेम से भर जाते हैं और फिर जो प्यार है वो आपके अंदर से खुद ही बाहर आता है, वो कंडीशन नहीं होता है बिल्कुल भी। और अगर आप वो मन में रहते हैं तो उसका मतलब है कि आपने जो घृणा का पहले से बीज बोया हुआ था, पास्ट में जो कुछ भी हुआ था, आप उसको अगर हेट करेंगे और बार बार उसके बारे में सोचेंगे तो क्या होगा, भविष्य में भी आप उसी चीज को अट्रैक्ट कर रहे हैं, यानी कि आप खुद को तैयार कर रहे हैं दोबारा से उस चीज को फेस करने के लिए। तो ये चीजें एक साइकिल की जैसी है, जैसे वो बैल के पीछे जो पहिया होता है घूमता रहता है, ठीक उसी तरीके से नफरत नफरत को बढ़ाएगी, घृणा से घृणा बढ़ती है, कम नहीं होती है। अगर आप इन चीजों को छोड़ना चाहते हो, वाकई में खुश रहना चाहते हो, तो आपको अपने नाव में रहना होगा, यानी कि अपने लव में रहना होगा, तभी आप इसको छोड़ सकते हो और दूसरा कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता है ही नहीं। यही शाश्वत नियम है। और इसके बाद जो बुद्ध हैं वो हमें ये बताते हैं कि जो अपने भीतर पहुँचते हैं तब उसके बाद में जो स्वयं का प्रकाश प्रकट होता है, वो स्वयं का प्रकाश, वो जो अनुभूति है, वो पूर्ण एकांत में प्रकट होती है। अगर आप पूर्ण एकांत में नहीं हैं तो आप उसको मिस कर देंगे। और जो सत्य है वो डायरेक्टली आपके पास नहीं आता है, वो बहुत खेल खेलते हुए आता है, लुक्का छुपी के साथ में आता है और कभी भी अचानक से आ जाएगा। कभी तो आपको लगेगा कि आप सत्य तक पहुँच गए, आपको पता चल चुका है, और जैसे ही आपने ये जान लिया कि मैंने इसको ढूंढ लिया, वो वही दूसरे रास्ते से आ जाएगा। आपको उसको पकड़ना नहीं है। हम क्या करते हैं, किसी चीज को पकड़ने की कोशिश करते हैं क्योंकि हम अपने मन में रहते हैं। मन हमेशा चीजों को कंट्रोल करने की कोशिश करता है, वो चाहता है कि ये चीज मेरे पास से कहीं छिन ना जाए, कहीं दोबारा खो ना जाए, तो हम हमेशा उसको पकड़ के रखने की कोशिश करते हैं। और बुद्ध ऐसा कहते हैं कि जो सत्य है, जो एकांत में अपने आप प्रकट होता है, आप उसको पकड़ नहीं सकते। अगर आपने उसको पकड़ने की कोशिश की, इसका मतलब है आप फिर से अपने मन में आ गए और मन का खेल शुरू हो गया, और तो जो अमन वाली जो स्टेट है वो गायब हो जाएगी, तुरंत गायब हो जाएगी। तो जब ये होता है तो अपने आप प्रकट होगा और अचानक से आएगा। उस वक्त आपको अपने माइंड को दूर ही रखना है, माइंड का यूज ही नहीं करना है। अगर वो स्टेट फील होती है तो लॉन्ग टाइम तक आप उसको फील करते रहिए। बुद्ध हमें इस चीज के बारे में ये बताते हैं कि जो स्वयं का प्रकाश होता है, जैसा कि पत्री सर भी बोलते हैं, अपो दीपो भवा, हमें अपना रास्ता, हमें खुद ही अपना रास्ता हमें चुनना है। बुद्ध भी सेम वही चीज है, हम सब लोग यही कर रहे हैं मेडिटेशन में। तो ईश्वर क्या है? ईश्वर एक जागृत अवस्था है, अमन की स्टेट है। आप सोचते हैं कि किसी और रूप में आप ईश्वर को जानेंगे तो वो नहीं है। जो शाश्वत नियम है, जो पूरे ब्रह्मांड को चला रही है, जो एक सत्ता है, जो एक नियम है, जो सबको हारमोनी में रखा हुआ है, वो ही ईश्वर है। उसको डायरेक्टली ईश्वर वर्ड नहीं बोला है, पर वो उस जगह पे आने के बाद बिल्कुल साइलेंट हो जाते हैं और छोड़ देते हैं, उसके बारे में कुछ नहीं कहते, क्योंकि अगर हम उसको नाम देंगे तो वो चीज फिर से मिस हो जाएगी। तो उस स्टेट तक हमें खुद ही पहुँचना होता है। और बुद्ध ऐसा बोलते हैं कि जो सच्चे गुरु होते हैं वो आपको संसार से भागना नहीं सिखाते, वो आपको ईश्वर में भागना सिखाते हैं कि संसार में रहते हुए ईश्वर में कैसे भागा जाता है। जैसे हमारे पत्री सर बोलते हैं कि आपको सत्य को जानने के लिए किसी को भी छोड़ने की जरूरत नहीं है, किसी भी चीज से भागने की जरूरत नहीं है, बस आपको अपना वे चेंज कर देना है। यानी कि अगर आप आपके पास उतनी ही ऊर्जा है, यानी कि सेम अमाउंट में आपके पास एनर्जी है। आप चाहें तो अपनी उस ऊर्जा को घृणा में, नफरत में, अपने मन में रह करके वेस्ट कर सकते हैं और अपने और जन्म को और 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 आगे बढ़ा सकते हैं। और वही ऊर्जा आपके पास में है, आप चाहें तो उतनी ही अमाउंट की जो ऊर्जा है आपके पास में, आप उसको अमन में आकर के, प्यार करके, उस चीज को भुला करके आप उसको अपने सत्य के पाथ पर, अपने स्वयं के प्रकाश को जगाने के लिए भी लगा सकते हैं। तो चुनाव आपका है और हम सबके पास में वही ऊर्जा है। कई बार मैं पहले सोचती थी कि हम इतने सारे मास्टर्स की जर्नी सुनते हैं, उनकी टॉक सुनते हैं, उनकी टीचिंग्स देखते हैं, हर एक में हमें कुछ ना कुछ नया जानने को मिलता है, पर एग्जैक्टली आत्मज्ञान क्या है, आत्मज्ञान होने के बाद क्या महसूस होता है, या ईश्वर क्या है, वो सबने अपने अपने वर्ड से बताने की कोशिश की है, लेकिन हम उस चीज को ग्रास्प नहीं कर पाते। सोच लेते हैं, अपनी बुद्धि से पकड़ने की कोशिश करते हैं, पर फिर से कहीं ना कहीं फिसल जाते हैं। तो उसको जो अनुभव करना है वो आप सिर्फ एकांत में ही कर सकते हैं, यानी कि जब आपको वो अनुभव होगा तो वो आपका अपना स्वयं का अनुभव होगा, आपका अपना स्वयं का प्रकाश होगा। तो जितने भी मास्टर्स के बारे में हम सुनते हैं, जानते हैं, वो हम उनके अपने स्वयं के प्रकाश के बारे में पढ़ते हैं, उन्होंने किस तरीके से जाना, उनके सम, उन, वो किस तरीके से इसको डिफाइन करते हैं। तो ईश्वर को जानने के अनेकों रास्ते हैं, कई रास्ते हैं, मतलब जितने लोग उतने सत्य। लेकिन जो एटर्नल ट्रूथ है, यूनिवर्सल ट्रूथ, वो तो ट्रूथ ही रहने वाला है। लेकिन अगर करोड़ों की जनसंख्या है तो आप सोच सकते हैं कि अगर करोड़ों लोग एक चीज को अनुभव करेंगे तो सेम तो फील नहीं करते ना, सबका फील अलग अलग होता है। ठीक उसी तरीके से जो सत्य है, सत्य का जो प्रकाश है, उसका जो अनुभव है, वो सबका अपना अलग अलग होगा। आपको रास्ता बताया जा सकता है पर वो महसूस नहीं कराया जा सकता, वो महसूस आपको खुद ही वहाँ पहुँच करके होगा। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं इसी क्षण में, यानी जो प्रेजेंट मोमेंट है, अगर हम अभी अपने अमन की स्टेट में आते हैं तो हम अभी के अभी उस आनंद को हम महसूस कर सकते हैं, उसको फील कर सकते हैं। तो ये जो बुक के बारे में उन्होंने बताया है, आगे मैं आपको बताना चाहूंगी। ओशो ने इस बुक का ट्रांस जो अपनी लैंग्वेज में ट्रांसलेशन किया है वो मुझे बहुत ज्यादा समझ आया अच्छे से। मैंने और भी जो मास्टर्स हैं उनका भी ट्रांसलेशन सुना था, पर वो मुझे थोड़ा सा कम समझ में आया था। अभी मैं आपको एक चीज ये बताना चाहती हूँ कि बुद्ध जो है वो ऐसा बोलते हैं कि अगर तुम इंद्रियों में अपने सुख को खोजते हो, इंद्रिया यानी कि हमारा मन, हमारी फाइव सेंसेस, अगर आप उसी में ही जीते हैं और उसी के ऊपर आश्रित हो जाते हैं, उसको अपना आधार बना लेते हैं, तो हमारे साथ वही होता है जो एक हवा बहुत ही आसानी से कमजोर पेड़ को उखाड़ के फेंक देती है। तो बुद्ध ऐसा बोलते हैं कि फिर तुम्हें पता है एक दिन कि तुम भी मर जाओगे, तो फिर तुम झगड़ा क्यों करते हो? तुम्हारी नींव बहुत बहुत कमजोर है जो कि मन पर आधारित है। तुम्हें एक मजबूत, एक पहाड़ के जैसा बनना होगा जिसे हवा हिला नहीं सकती। तो जो व्यक्ति जागृत है, अमन में है, होश में है, साक्षी में है, उसका प्रलोभन भी कुछ नहीं कर सकते और इन इंद्रियों के माध्यम से वो उसको वो उस, उस पर्सन को कंट्रोल नहीं कर सकती है। तो हमें क्या करना होगा, हमें अपनी इंद्रियों के बियॉन्ड जाकर के सोचना होगा। एक एग्जाम्पल बुद्ध देते हैं कि अगर आँख है तो आँख देखती है, हम बोलते हैं हमने अपनी आँख से देखा, हम गलत बोलते हैं, हम अपनी आँख से नहीं देखते। आँख एक यंत्र है और उस यंत्र के पीछे से कोई और है जो उसको देखता है। तो जो भी वैज्ञानिक हैं या जो डॉक्टर्स हैं वो सिर्फ आँख को ही, जो चीजें हमें दिखाई देती हैं उन्हीं की ही स्टडी करते हैं, उन्हीं के बारे में बताते हैं, लेकिन उसके पीछे सत्य क्या है वहाँ तक विज्ञान अभी तक नहीं पहुँचा है और ना ही कभी पहुँच सकता है। अभी आ, ऐसा अगर वो इसी तरीके से चलते रहे मन के माध्यम से तो वो यहाँ तक कभी नहीं पहुँच पाएँगे। और वो मन से बियॉन्ड हमारी कोई स्टेट है अमन की, उसको वो अभी तक जानते ही नहीं है। इसीलिए हमारे भीतर वो कौन है जो आँख के माध्यम से देख रहा है, वो ही हमारा अंतः स्व यानी कि हमारा एक, हमारा बीइंग है, हमारा ट्रू सेल्फ है, वो हमारी स्थिति है। बुद्ध ऐसा बोलते हैं कि जो व्यक्ति जागा हुआ है, यानी कि जो अपने अपने इंद्रियों के वश में नहीं है, वो ठीक उसी तरीके से है जैसे कि उसको जब अनुभव होता है पहला, तो कैसा अनुभव होता है जब कोई व्यक्ति सोया हुआ हो, अपने मन में हो, और अगर वो अचानक से जाग जाए तो उसको कैसा फील होता है। वो बोलते हैं ध्यान में जैसे जब कभी ऐसा लगता है कि हमने कुंडलिनी वर्ड सुना हुआ है कि कुंडलिनी जागरण, तो यहाँ पर कुंडलिनी जागरण का मुझे मीनिंग समझ में आया बहुत लंबे टाइम के बाद, कि हम सोचते हैं कुंडलिनी जागरण का मीनिंग होता है कि हम मेडिटेशन करेंगे और मेडिटेशन में हमें कुछ एनर्जी फील होती है और ऊपर आती है धीरे धीरे हमारे एक चक्र, वो चीज एक अलग अनुभव है, वो हमारे फाइव सेंसेस के बियॉन्ड और जो हमारे सेंसेस हैं जिनको कि हम अपनी टू आईज से नहीं देख सकते हैं, उनको हम आँखें बंद करके देखते हैं और महसूस करते हैं।
लेकिन जो कुंडलिनी जागरण का मीनिंग होता है कि एक ऐसा सर्प जो कुंडली मार करके बैठा हुआ है, यानी कि बिल्कुल सोया हुआ, कुंडली मार करके बैठा हुआ सर्प को यहाँ पर मन की संज्ञा दी गई है। यानी कि मन जैसे सोया हुआ रहता है, कुछ भी चल रहा है चल रहा है, किसी ने गुस्सा दिला दिया तो गुस्सा आ गया, किसी ने प्यार कर लिया तो हमने उसको प्यार कर लिया, अगले ही पल नफरत हो गई। ये चीजें क्या है, ये मन की ही देन है, मन का ही खेल है। तो जो व्यक्ति जाग जाता है उसका कुंडलिनी जागरण हो जाता है। यानी कि जैसे कि एक सांप उठता है एकदम से फन फैला करके तो उसको सब कुछ नया दिखता है। सेम इसी तरीके से अगर कोई व्यक्ति सोया हुआ हो और अगर वो जाग जाए, जागने का मतलब है होश में आना और अपने अमन की स्थिति में आना, यानी कि नो माइंड की स्टेट में आना, साक्षी में रहना, awareness में रहना, उसको बोलते हैं कुंडलिनी जागरण। अगर आप अपने नो माइंड की स्टेट में हैं और आप जाग चुके हैं और आप समझ चुके हैं मन के सारे खेल को, तो आप किसमें हैं? आपका आपका कुंडलिनी जागरण की स्टेट में है, यानी कि आपका कुंडलिनी जागरण हो चुका है। और धीरे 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 जैसे हम इसके ऊपर महारत हासिल करते हैं, उसको पकड़ के रखते हैं उस स्टेट को, अमन की स्टेट को, तो वैसे वैसे हमारा जो जागरण है वो और ज्यादा तेजी से होता जाता है। और एक समय ऐसा आता है कि जब हम खुद अपना स्वयं का प्रकाश ढूंढ लेते हैं, हम खुद ही प्रकाशवान हो जाते हैं और हम अपने प्रकाश से दूसरों को प्रकाशित करते हैं। तो ये जो है कुंडलिनी जागरण का मीनिंग, वो मुझे एकदम बुद्ध की लैंग्वेज में एकदम नया लगा। और बेहोशी मन और अशुद्ध मन, ये एक ही चीजें हैं। और इनका जो एग्जाम्पल दिया हुआ है वो दिया है सांप का, कुंडली मार के सांप बैठा हुआ है। और जागृत है, जो होश है, जो साक्षी है, जो अमन की स्टेट में है, वो क्या है, उसका कुंडलिनी जागरण है। अब यहाँ पर एक चीज है, जैसे बुद्धा और ओशो, इन दोनों की ही बातें जब हम सुनते हैं तो हमें पता चलता है कि ओशो ने सारी बातें बुद्ध के ऊपर ही बोली, बुद्ध का बहुत सारा बोला हुआ है। लेकिन यहाँ एक छोटा सा डिफरेंस है। बुद्ध ने डेथ को अपना सिंबल बनाया है, यानी कि बुद्ध के पास जब कोई दीक्षा लेने के लिए जाता था तो बुद्ध उसको पहले शमशान घाट बोलते थे जाने के लिए, और देखते थे, बोलते थे कि तुम एक दिन वहाँ बिता के आओ, देखो जीवन क्या है, मृत्यु क्या है, उसको समझ करके मेरे पास में आओ। यानी कि उनकी जो शुरुआत होती थी समझाने की वो डेथ से शुरू होती थी, डेथ उनका सिंबल था। ओशो यहाँ पर ऐसा बोलते हैं कि लाइफ को उन्होंने अपना सिंबल बनाया हुआ है। वो कहते हैं कि डेथ जो है एक दिन आएगी जो कि भविष्य में है, और भविष्य के बारे में सोचते रहना कहीं ना कहीं अभी नहीं आई है, आप किसी और की देखते हैं, लेकिन जो प्रेजेंट मोमेंट है, जो लाइफ है, वो क्या है? वो ईश्वर का ही प्रेजेंट फॉर्म है, यानी कि आप लाइफ को अपना सिंबल बनाया हुआ है कि एक एक पल आप होश और जागृति के साथ जियो, पूरे आनंद के साथ जियो। पूरे आनंद और होश का मीनिंग है सतर्कता के साथ, जागरूकता के साथ आप उसको एंजॉय करो, आप उसको जियो। फिर जब मृत्यु आएगी तो आप मृत्यु को भी सहजता से स्वीकार कर लेंगे, क्योंकि आप जागृत अवस्था में होंगे। और जब आप जागरूक होते हैं तो आप मन में नहीं होते, अपने अमन की स्टेट में ही रहते हैं, पूरी तरीके से जागरूक। तो यहाँ पर बुद्ध जो है अपने अनुयायियों को पीला वस्त्र धारण करने के लिए बोलते हैं, जो कि डूबते हुए सूरज का संकेत है, यानी उसका फॉर्म है, यानी कि डेथ का। और ओशो जो है यहाँ पे वो नारंगी रंग को प्रमोट करते हैं। वो बोलते हैं उगता हुआ सूरज जो होता है उसका जो रंग होता है वो एकदम रेड होता है, नारंगी होता है। तो वो लाइफ को एंजॉय करते हुए कैसे लाइफ के साथ साथ आप आत्मज्ञान तक पहुंच सकते हैं, वो उसका मार्ग बताते हैं। तो यहाँ पर मैं इस चीज को अभी एंड करना चाहूंगी। इसी को ही एस धम्मो संतनो बोला है। बुक में बहुत सारे पेजेस थे और मैंने कोशिश की है कि जितना मुझे समझ में आया है वो मैं आप तक पहुंचा पाऊं। और अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको और नई चीजें जानने को मिलेंगी, क्योंकि मैं सारी चीजें एक साथ कवर नहीं कर सकती थी। थोड़ा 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 हम उन चीजों को समझेंगे और आगे बढ़ेंगे। इसमें बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं चीजों को समझाने के लिए, जो कि बहुत अच्छे हैं। Thank you ma'am.
You thank you thank you thank you shilpi, बहुत सुंदर तरीके से बताया। लोगों को सबसे ज्यादा गलतफहमी इस बात की है कि भगवान बुद्ध नास्तिक थे, न उन्होंने ईश्वर की बात की न आत्मा की बात की।
हाँ,
पर एक बार जब आप इसको समझेंगे और क्योंकि मैंने एस धम्मो सनंतनो दो बार सुना है ओशो के ही वाणी से, उसी की ही बुक बनी है ना ये, उसमें 122 डिस्कोर्स हैं, तो मैंने दो बार सुना है। और उसके बाद आपको मालूम चलेगा कि भगवान बुद्ध के जितना आस्तिक तो इस दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ,
भी नहीं हुआ।
पर लोगों को समझ में नहीं आता है तो वो ऐसे ही बोलते हैं। और अनात्मा इसलिए वर्ड यूज किया क्योंकि हम जब आत्मा बोलते हैं ना तो ऐसे लगता है कि जैसे कोई एक चीज है हमारे पास, है ना। और वो बोलते हैं कि वो प्रोसेस ऑफ इवेंट्स है, वो क्या बोलेंगे उसको, क्षण क्षण बदल रही है ना। जैसे दिया रात को जलाते हैं और सुबेरे हम दिया बुझाते हैं, तो वही दिया नहीं बुझाते हैं जो हमने रात को जलाया था, क्योंकि वो अगर बहुत स्लो मोशन में देखेंगे तो वो कैसे बोलेंगे शिल्पी कि दिए की एक अनवरत प्रोसेस है वो वो दिया नहीं है जो आपने रात में जलाया।
है मैम, प्रोसेस है और जो भी चीजें हो रही हैं वो अभी हो रही हैं, इसी में है। अगर वो एक मिनट या एक पल के लिए भी गई है, एक तो वो हो गई, अभी जो है वो बढ़ी रही है, वो अभी वाला ही रहता है।
हाँ, तो वही उन्होंने कहा कि तभी उन्होंने अपने मोक्ष नहीं कहा, उन्होंने निर्वाण कहा। निर्वाण मतलब दिया का बुझ जाना।
हम्म।
इतना सुंदर तरीके से ओशो ने जितना समझाया है ना, मैं नहीं सोचती कि भगवान बुद्ध को किसी और ने इतने सुंदर तरीके से समझाया है। वो कहते हैं अगर आप नदी में खड़े हो और बाहर निकल के फिर आप नदी के अंदर घुस जाते हैं, तब भी आप वही पानी टच नहीं कर रहे हैं जो उस समय टच कर रहे थे एक मिनट पहले।
हम्म।
तो ऐसे ही आत्मा कोई चीज नहीं है, एक स्टिल चीज नहीं है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, वो अनवरत प्रोसेस होते जा रही है, क्षण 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 अनुभव लेते जा रही है, सीखते जा रही है। तो आत्मा के बारे में जानबूझ के उन्होंने नहीं कहा, shunyvaad बोला। इसीलिए हिंदू धर्म ने बौद्ध धर्म को ही उखाड़ के फेंक दिया और दस अवतारों में से भगवान बुद्ध को कोई स्थान नहीं दिया गया हिंदू लोगों ने। कम से कम महावीर को दिया गया, क्योंकि उन्होंने कहा है कि यहाँ आत्मा है। इन्होंने कहा आत्मा भी नहीं है, तो इनको हिंदू धर्म से ही उखाड़ के फेंक दिया। कितनी आश्चर्य की बात है शिल्पी की, जहां पर वो पैदा हुए, जहां पर इतना प्रचार प्रसार हुआ, और आज वहीं पर भगवान बुद्ध की वाणी को सुनने के लिए भी लोग तैयार नहीं हैं। फाइव डी कॉन्शियसनेस की बात करो, लोग रहेंगे, पुनर्जन्म की बातें करो, उनके में जाएंगे। दुनिया भर की सब चीजें, सनसनीखेज जो चीजें हैं, उनके बारे में अगर कोई बात करेगा तो सभी लोग सुनना पसंद करेंगे। जबकि भगवान बुद्ध का एक एक सूत्र समकालिक है, जो उस समय ढाई हजार साल पहले भी वैल्यूएबल था और आज भी उतना वैल्यूएबल है।
एक्चुअली मैम, आज लोग ज्यादा अपने माइंड का यूज करते हैं, लॉजिकल माइंड ज्यादा हो गया है। तो जो लोग लॉजिकल माइंड वाले हैं उनको तो बुद्ध से ज्यादा कोई हेल्प कर ही नहीं सकता, क्योंकि बुद्ध का जो भी शुरू होता है वो बुद्धि से शुरू होता है, लेकिन उसका एंड बुद्धि पर नहीं होता है। तो जो लोग भी बुद्धि से समझने का प्रयास करना चाहते हैं या बहुत ज्यादा ऐसे हैं जो रिसर्च करते हैं या अनुभव करना चाहते हैं और एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, तो वो बुद्ध के बुद्ध को समझ करके वहां तक पहुंच सकते हैं। और जो आस्थावान है वो विश्वास पे, समर्पण पे, भक्ति में जाते हैं, तो वो ज्यादा सबको आसान लगता है एक्चुअली।
नहीं, पर शिल्पी क्या है कि ये जो ज्ञान मार्ग है इनका, है ना, और जो ये खुद बोलते हैं कि मानो नहीं जानो, है ना, तो ये जानने के लिए सारे एक्सपेरिमेंट अपने को खुद ही करने हैं, अपने ऊपर, अपने ही मन को खाली करना है, वो नहीं चाहते ना लोग।
हाँ, डिपेंडेंसी चाहते हैं। और बुद्ध का ऐसा है कि बुद्ध आपको डिपेंड नहीं करते, वो खुद वो ऐसे ही बोलते हैं कि आपकी लाइट आपको ही जाननी है, आपका उद्धार आपको ही करना है, या मैं आप मेरे प्रकाश में ज्यादा देर तक नहीं चल सकते।
हाँ, तभी उन्होंने अपने आप को सिर्फ एक कहा।
डिपेंडेंसी चाहिए मैम। वो ईगो सेल्फ जो बोला है ना, ईगो एस बड़ा वाला सेल्फ, ईगो सेल्फ, जो ज्यादा ईगो सेल्फ में है ना, वो बुद्ध को नहीं समझ पाएँगे।
हाँ,
क्योंकि बुद्ध को समझने के लिए आपको थोड़ा सा अपना ईगो या अपना जो भी पूर्व आपने जो भी इकट्ठा किया है, सीखा है, वो आप जब तक साथ रहेंगे वो आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, रोक के रखेगा। और इसमें ओशो एक चीज और बोलते हैं, मैं कहना भूल गई थी और मैं कहना भी चाहती हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओशो ऐसा बोलते हैं कि जो बुद्ध ने जो वर्ड्स बोले हैं, वो बुद्ध, हर महापुरुष अपने खुद के वर्ड्स बोलता है, लेकिन शब्दों का जो संचार होता है वो भी बड़ा खतरनाक होता है। क्योंकि बुद्ध ने जिस तरीके से बोला, लोग उसको किस तरीके से समझेंगे वो उनके मन की स्थिति पर डिपेंड करता है। अभी ओशो जो एक्सप्लेन कर रहे हैं और जो मैंने जो एक्सप्लेन किया है वो मैंने अपने वर्ड्स में किया है, तो ठीक उसी रूप में उसको समझा पाना, सेम टू सेम जिस स्टेट से बुद्ध बोल रहे थे, वो सबका अलग हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो जितने लोगों ने उसको सुना है, समझा है, जाना है और ट्रांसलेशन किया है, वो अपने ही वर्ड्स में किया हुआ है। तो बेहतर ये भी होगा साथ के साथ कि अगर आपके पास में बुक हो तो आप पढ़िए, बहुत बहुत अच्छी बुक है। आपको मतलब सेकंड चैप्टर मैं पढ़ते पढ़ते मैम मुझे इतना रोना आया कि मैं बस बस में बंद बंद कर दिया मैंने। मतलब उस आप बोल सकते हो कि बुद्ध का तो कोई मतलब ही नहीं है, वो तो बहुत वैज्ञानिक तरीके से बताते हैं, नास्तिक उनको बोला हुआ है। अगर वो नास्तिक है तो वो ऐसा कैसे बता सकते हैं कि आपको रोना आ जाए। वो प्रेम पे ही जाके खत्म होता है। इतना अथाह प्रेम या एक ऐसी गहरी शांति जो आप सोच ही नहीं सकते, लेकिन आप वर्ड्स में जब पकड़ने की कोशिश करोगे तो पकड़ नहीं पाओगे। बुद्ध को सिर्फ एकांत में ही समझा जा सकता है। आप जितना ज्यादा एकांत में रहेंगे तभी उनको समझ पाओगे उतनी ही गहराई से।
उनके एक एक सूत्र इतने इंपॉर्टेंट, इतने सुंदर हैं और पूरा अपने ऊपर ही काम करने के लिए है।
हाँ।
एक भी चीज सामने वाले के लिए तो वो बात ही नहीं करते ना। वो तो बोलते हैं सामने वाला नाराज हो रहा है तो उसकी मनस्थिति मत देखो, आप अपने में देखो कि आपके अंदर क्या चल रहा है। वो वो तो बेचारा परेशान होके आपके ऊपर अपनी अम, चीजों को फेंक रहा है, पर आप अंदर देखो अपने। हम नहीं देख सकते ना, हम बोलते हैं हाँ सामने वाला इरिटेट हो रहा है और मुझे भी इरिटेट कर रहा है, सामने वाले में ही गलती है। तो जब मैं भी सूत्र सुन रही थी आज से छह सात साल मैंने पहले सुना था। अब नेचुरली कॉन्शियसनेस सब थोड़ी बढ़ जाती है, तो अब मैं शायद आज तुम्हारे थ्रू सुनूँगी तो और शायद ज्यादा अच्छे से मैं एब्जॉर्ब कर पाऊँ उनके सूत्रों को।
तो हर एक सूत्र अमूल्य है। और जो हम आज थॉट पावर, हर हर चीज जो भी लॉ ऑफ अट्रैक्शन, हर चीज उन्होंने बताई है, परंतु किस वे में बताई है।
मैम लॉ ऑफ अट्रैक्शन का क्या, मैं आज यही सोच रही थी कि खुद से हम जब चिंतन करते हैं ना पढ़ने के बाद, तो मुझे यही चीज समझ में आई कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन ने यही बोला है ना कि आप जो सोचते हैं वही अट्रैक्ट करते हैं।
चलिए।
तो बुद्ध ने जो तीन वर्ड जो बताए थे ना, तीन हमारी दुनिया होती है, तो पहली दुनिया तो वस्तुनिष्ठ हो गई, यानी कि जो हमें आंखों से दिखाई दे रही है। सेकंड हमारे मन की हो गई। तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन लिया तो यहीं से ही है, लेकिन उसमें जो तीसरी दुनिया है जो हमारे अमन की है, उसको तो गायब कर दिया है। सिर्फ दो ही मन पे काम हुए हैं, एक बाहरी और एक आंतरिक, जो मन हमारा जो अंदर विचारों का चलता रहता है। तो एक तरीके से बुद्ध ने ये जो बताया था वो इसलिए बताया था कि इसी के माध्यम से आप अपने तीसरे दुनिया तक, यानी कि अंतरतम दुनिया जो है अपना आपका सेल्फ है, आप वहां तक पहुंच सकते हैं, कोर तक पहुंच सकते हैं इन दो के माध्यम से। ठीक है, इस पे काम करोगे तो आप इधर पहुंच जाओगे, और नहीं भी करो इस पे, इसको छोड़ दो, आप सीधे सीधे इस पे ही काम करो, अमन हो जाओ, होश में आ जाओ, जागृत आ जाओ। डायरेक्टली उन्होंने ये चीज बोल दी। सारी प्रॉब्लम की जड़ यही है, हमारा मन, और इसी की वजह से ये दोनों चीजें चल रही हैं, जन्म मृत्यु, जन्म मृत्यु, जन्म मृत्यु। जैसे इसको धीरे धीरे तीसरी दुनिया में आने लग जाएंगे, ये चीजें धीरे धीरे कम होती चली जाएंगी।
यस,
तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन पूरा इसी के ऊपर डिपेंड है, और बताया किस वजह से गया था वो गायब।
यस। परंतु परंतु <clears throat> shilpi, लॉ ऑफ अट्रैक्शन को किसके लिए कर रहे हैं? कार मंगो, आ, अच्छा लाइफ पार्टनर मंगो, तो वही।
वही ना मैम, पहले वर्ल्ड के लिए बोल रहे हैं ना, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड के लिए।
हाँ, और तो तृष्णा के लिए ही तो उन्होंने सब चीजें बताई है कि तृष्णा ही दुखों का अ, मूल है।
मैम माइंड ने गेम खेल दिया, मन ने अपना खेल खेल दिया। मन ने कहा इसको हटाओ, अगर ऐसा करने से ये हो जाता है तो हम तो ये दो ही ठीक है। क्योंकि जीव आत्मा कहते हैं ना, बड़ी डरी हुई सी रहती है, वो अपने आप को बचा के रखना चाहती है, ईगो अपने आप को बचा के रखना चाहता है। ईगो वो हर तरीके ढूंढ लेता है कि कैसे अपने आप को बचा के रखूं, तो आगे के लिए कैसे बचाना है, तो भाई सोचते रहो क्या चाहिए पहले वर्ल्ड में, उसमें उसको बिजी रखो, तो ईगो बचा रहेगा तो आप आते रहेंगे, ईगो का काम चलता रहेगा। तो बहुत अच्छी तरीके से बताया।
पर ये क्यों नहीं, अ, कितना अ, म, सही तरीके से उन्होंने बोला है, क्योंकि जितनी तृष्णाएं हैं हमारी अधूरी रह जाती हैं, वही हमारे जन्म का कारण बनती हैं फिर से। तो यदि आप इस जन्म में अच्छी कार, अच्छे फैमिली, अच्छे अ, पैसे को चाहते हो और इस कर्म के हिसाब से आपको नहीं मिल रहा, तो फिर अगले जन्म को आप अट्रैक्ट करोगे। तो बहुत सी चीजें आप धीरे धीरे समझेंगे अ, इस धम्मपद के नाम से। और जैसे तुम बोल रहे हो shilpi कि तुमको बहुत अच्छा लगा, तो तुम आगे चल के पढ़ोगे। अ, इसमें रजनीश ने ही बताया है और मैंने कहीं और भी एक आर्टिकल में पढ़ा है कि धम्मपद ऐसी बुक है कि कई मॉन्क इसको पढ़ते पढ़ते एनलाइटेंड हो गए थे।
ये इतना ज्ञान से भरा हुआ आ, सागर है। पर जब सुन रहे हैं तो अपने मन को हटा के सुनना है। तो thank you thank you shilpi, आज बहुत ही सुंदर आपने श्री गणेश कर दिया है। आ,
मैम इसके चैप्टर ऐसे हैं कि मैं इसको पढ़ने से खुद को रोक ही नहीं पा रही हूँ। एक एक चैप्टर सेवनटीन एटीन पेजेस का है, लेकिन मैं स्टॉप नहीं कर पा रही हूँ खुद को पढ़ने से।
तुमने हार्ड कॉपी मंगाया है?
नहीं, सॉफ्ट कॉपी है मैम। हार्ड कॉपी मिला ही नहीं, मतलब है लेकिन osho का नहीं है, मिल नहीं रहा।
चलिए, अच्छा,
मैंने सॉफ्ट कॉपी से ही कर रही हूँ।
हाँ, चलिए, बहुत अच्छा।
टाइम ढूंढ ढूंढ के निकाल निकाल के, पर कैसे भी मुझे टाइम मिले, आगे क्या है, मुझे आगे पढ़ना है, मैं स्टॉप नहीं कर पा रही हूँ खुद को, उसको पढ़ने से रोक नहीं पा रही, इसलिए मैंने आपको बोला कि मैम मैं पढ़ती हूँ, पूरी बुक पढ़ूँगी। वॉल्यूम वन तो मुझे कंप्लीट करना ही है, और वो मैं धीरे धीरे सबके साथ आपके साथ शेयर, यहाँ आके शेयर करूँगी।
तो अगले चैप्टर का हमारा बेसब्री से इंतजार रहेगा, क्योंकि हर एक में इतना कुछ है समझने के लिए। और कम से कम मैं सोचती हूँ अगर दस परसेंट भी हम लोगों ने समझा ना बुद्ध को, सिर्फ दस परसेंट भी, तो भी शायद मैं सोचती हूँ हम लोग थोड़ा सा तो अपने ऊपर ज्यादा काम कर पाएँगे। तो thank you, thank you shilpi.
पूरा।
और किसी को कुछ कहना हो तो हैंड रेज कर सकते हैं फ्रेंड्स। किसी को भी कुछ नहीं कहना है, सबको पूरा अच्छे से समझ में आ गया है। बिल्कुल आज सब समझ गए हैं शिल्पी, आज एकदम सब वो हो गए, साइलेंस में चले गए। हाँ, वो आयशा माले जी बता रही है कि मैं वाकई साइलेंस में हूँ, इसलिए कुछ नहीं बोलूँगी, बहुत अच्छा था।
मैम मौन में है वो। आ, मैम ने जब वो अभी रमन महर्षि के जो शिष्य थे पापा जी के बारे में शेयर किया था, मैंने सुना था, तब आप बोले थे कि आप मौन रहेंगे तीन दिन।
तो चलिए फ्रेंड्स, अगर किसी को कुछ नहीं कहना है तो आज खूब अच्छे से ध्यान करिए, और, अ, कल हम शाम को मेडिटेशन के लिए मिलेंगे और रात को भी हम मेडिटेशन के लिए मिलेंगे। तो shilpi, thank you, thank you, thank you. और, अ, जो भी आपको डे चाहिए होगा आप मांग लीजिएगा, क्योंकि सिर्फ ट्यूसडे ही, अ, संगीता जी का है और मैंने कोई शेड्यूल नहीं बनाया है, तो बिल्कुल अगले हफ्ते जैसा भी टाइम मिले।
Thank you ma'am.
देखिए उनके दो छोटे बच्चे हैं, उसके बावजूद वो टाइम निकाल के पढ़ रही हैं, नोट्स बना रही हैं, फिर पीपीटीज बना रही हैं। तो सोचिए वो कितनी डिवोटेड है अपने इस, अ, सर्विस के प्रति। चलिए, थैंक यू।
Thank you so much. सभी को धन्यवाद। Thank you.